Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपको high low off shoulder baby frock बनाना बताऊंगी। तो उसके लिए मैंने ये तीन मीटर नेट का फैब्रिक लिया हुआ है और तीन मीटर मैंने अस्तर लिया हुआ है। ये मैंने सांटून का अस्तर लिया हुआ है। तो सबसे पहले हम टॉप पार्ट की कटिंग अस्तर पर करेंगे। तो अस्तर को मैंने फोर फोल्ड करके बिछाया हुआ है। जो मेरी साइड है वो बंद वाली साइड है और जो ऊपर की साइड है वो खुली हुई साइड है। और इसकी जो लंबाई है वो मैंने ग्यारह इंच की रखी है। आप अपनी पसंद से लंबाई कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अभी ऊपर से हमें एक इंच पर निशान लगाना है, क्योंकि हम ऑफ शोल्डर बनाने वाले हैं तो ऊपर से हमें एक इंच पर निशान लगाते जाना है। इस तरह से हम एक इंच पर निशान लगाते जाएंगे और एक सीधी लाइन ड्रॉ कर देनी है एक इंच पर निशान लगाते हुए। इस तरह से हमें लाइन ड्रॉ कर देनी है। अभी यहाँ से हम चेस्ट का मेजरमेंट लेंगे। तो आपकी बेबी की चेस्ट का जो भी मेजरमेंट हो उसका चौथा भाग करना है और उसमें हमें सिर्फ एक इंच एक्स्ट्रा लेना है सिलाई मार्जिन के लिए। तो मैंने आठ इंच पर निशान लगाया है। चेस्ट का फोर्थ पार्ट करके सिर्फ एक इंच एक्स्ट्रा लेना है सिलाई मार्जिन के लिए। अभी जहाँ पर हमने निशान लगाया है उसके नीचे हमें तीन इंच पर आर्म होल के लिए निशान लगाना है। तो पूरा आर्म होल हमारा छः इंच का है तो उसका आधा तीन इंच होता है। तो नीचे की तरफ हमें तीन इंच पर इस तरह से निशान लगाते हुए एक लाइन ड्रॉ कर लेनी है। तीन इंच हमारा ऊपर की तरह छूट जाएगा और नीचे हमें तीन इंच पर इस तरह से निशान लगा देना है और एक लाइन ड्रॉ कर लेनी है। अभी उसके आगे हमारा दो इंच फैब्रिक एक्स्ट्रा होना चाहिए इस तरह से और लाइन ड्रॉ कर देनी है। अभी हमें इसमें आर्म होल के लिए राउंड शेप ड्रॉ कर देना है। जो हमने लाइन बनाई है उसके अंदर इस तरह से हमें राउंड शेप ड्रॉ कर देना है आर्म होल के लिए। अभी नीचे से हमें कमर की चौड़ाई का चौथा भाग लेना है और उसमें भी हमें दो इंच ऐड कर देना है सिलाई मार्जिन के लिए। तो आपकी बेबी की कमर का जो भी मेजरमेंट हो उसका चौथा भाग करना है और उसमें दो इंच ऐड कर देना है सिलाई मार्जिन के लिए। तो मैंने सात इंच पर निशान लगाया है और साइड से भी हमें लाइन ड्रॉ कर देनी है। अभी हमें इसकी कटिंग कर देनी है। तो जैसे हमने ड्रॉ किया है बिल्कुल वैसे ही हमें इसकी कटिंग कर देनी है। तो देखिए इस तरह से मैंने कटिंग कर दी है और ये दो पार्ट है आगे और पीछे के लिए। अभी अस्तर पर हम पहले बॉटम पार्ट की कटिंग करेंगे। तो अस्तर को मैंने ट्रायंगल शेप में बिछाया हुआ है। जो मेरी साइड है वो बंद वाली साइड है और ऊपर की साइड है वो इसकी खुली हुई साइड है। अभी ऊपर का जो कोना है उसके ऊपर हमें टॉप का कोई भी एक पार्ट रख देना है और इस तरह से हमें लाइन ड्रॉ कर देनी है। टॉप का कोई भी एक पार्ट रखते हुए हम इस तरह से लाइन ड्रॉ कर देंगे। अभी टॉप पार्ट को हटा देना है और ऊपर आधा इंच ऊपर की तरफ रखते हुए इस तरह से हमें राउंड शेप ड्रॉ कर देना है। अभी हम लंबाई के लिए निशान लगाएंगे और अस्तर की लंबाई मैं अट्ठाईस इंच की रखने वाली हूँ, तो ऊपर से हमें अट्ठाईस इंच पर निशान लगा देना है।
आप अपनी पसंद से अस्तर की लंबाई कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। मेन फैब्रिक की लंबाई हम 30 इंच की रखने वाले हैं तो अस्तर की लंबाई हमें दो इंच कम लेनी है तो मैंने 28 इंच पर निशान लगाया है। अभी ऊपर से हम देख लेंगे कि ये कितना मेज़रमेंट आया है, यानी कि कितनी लंबाई आई है। तो मेरी 35 इंच की लंबाई आई है तो हमें ऊपर इंची टेप को रखना है और इस तरह से हमें 35 इंच पर निशान लगाते जाना है। इस तरह से हमें पूरे में 35 इंच पर निशान लगाते जाना है और 35 इंच पर निशान लगाते हुए हमें एक राउंड शेप ड्रॉ कर लेना है नीचे की तरफ से। इस तरह से हम राउंड शेप ड्रॉ कर लेंगे। अभी हमें इसकी कटिंग कर देनी है। तो जैसे हमने ड्रॉ किया है बिल्कुल वैसे ही हमें इसकी कटिंग कर देनी है। तो देखिए इस तरह से मैंने कटिंग कर दी है। अभी एक साइड जो इसकी बंद वाली साइड है उसे भी हमें कट करके अलग कर देना है। तो ये दो पार्ट हो जाएंगे आगे और पीछे के लिए। अभी हमें इसमें से एक पार्ट को निकाल लेना है और एक पार्ट को हम वापस से डबल फोल्ड कर लेंगे और नीचे से ऊपर की तरफ हमें 10 इंच पर एक निशान लगाना है। ये निशान आप अपनी पसंद से कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो मैंने 10 इंच पर निशान लगाया है। इसमें हम हाई लो का शेप ड्रॉ करने वाले हैं। तो इस तरह से हमें 10 इंच पर निशान लगाते हुए हाई लो का शेप ड्रॉ कर देना है। ध्यान रहे ये निशान हमें सिर्फ एक ही पार्ट में लगाना है और इस तरह से हमें लाइन ड्रॉ कर लेनी है और हमें इसकी कटिंग कर देनी है। तो ये हमारा आगे वाला पार्ट रहेगा। देखिए इस तरह से मैंने कटिंग कर दी है और ये कुछ इस तरह से नज़र आएगा। अभी सेम इसी मेजरमेंट से हम मेन फैब्रिक पर भी इसकी कटिंग कर देंगे, टॉप पार्ट की भी और बॉटम पार्ट की भी। तो ये बॉटम पार्ट के लिए मैंने नेट फैब्रिक को ट्रायंगल शेप में बिछाया हुआ है। जो मेरी साइड है वो बंद वाली साइड है और जो ऊपर की साइड है वो इसकी खुली हुई साइड है। इस तरह से मैंने इसे ट्रायंगल शेप में बिछाया हुआ है। अभी इसके ऊपर भी हमें टॉप वाला पार्ट रख देना है और इसी तरह से लाइन ड्रॉ कर लेनी है। लेकिन जो नेट फैब्रिक वाला पार्ट है उसमें हमें पाँच इंच एक्स्ट्रा लेना है। साइड से जहाँ पर हमारी खुली हुई साइड है वहाँ से हमें पाँच इंच फैब्रिक एक्स्ट्रा लेना है, क्योंकि हम इसमें प्लेट्स लगाने वाले हैं। इस तरह से पाँच इंच फैब्रिक एक्स्ट्रा लेते हुए हमें लाइन ड्रॉ कर लेनी है। जितना हमारा टॉप का पार्ट है उससे पाँच इंच हमें एक्स्ट्रा फैब्रिक लेना है और इस तरह से लाइन ड्रॉ कर लेनी है। अभी आधा इंच ऊपर की तरफ करते हुए हमें इसमें राउंड शेप ड्रॉ कर लेना है। देखिए इस तरह से। अभी हम बॉटम पार्ट की मेन फैब्रिक की लंबाई मेज़र करेंगे। तो मेन फैब्रिक की लंबाई मैं 30 इंच की रखने वाली हूँ, तो हमें 30 इंच पर निशान लगा देना है। तो इस तरह से पूरे राउंड में हम 30 इंच पर निशान लगा लेंगे। आप मेन फैब्रिक की लंबाई भी अपनी पसंद से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो ऊपर से हम देख लेंगे कितना मेज़रमेंट आया है।
तो मेरा ये अड़तीस इंच का मेज़रमेंट आया है। तो इस तरह से पूरे में अड़तीस इंच पर निशान लगाते हुए राउंड शेप ड्रॉ कर लेना है और हमें इसकी कटिंग कर देनी है। तो देखिए इस तरह से मैंने कटिंग कर दी है। अभी इसमें से एक पार्ट को निकाल लेना है और जो हमने फ्रंट वाला पार्ट कट किया था उसी शेप में हमें बॉटम पार्ट की एक पार्ट की कटिंग कर देनी है। जैसे हमारा शेप है बिल्कुल उसी तरह से हमें दो इंच फैब्रिक नीचे की साइड से एक्स्ट्रा लेना है और इस तरह से लाइन ड्रॉ कर लेनी है और इसकी कटिंग कर देनी है। देखिए मैंने कटिंग कर ली है। अभी हम टॉप पार्ट को रेडी करेंगे तो मेन फैब्रिक को सीधा रखना है और उसके ऊपर अस्तर का पार्ट उल्टा रखना है और इसके आर्म होल में और ऊपर की साइड पर हमें सिलाई लगा देनी है और अस्तर को उल्टी साइड पर पलट देना है। पलटने के बाद हम इसे दोनों साइड से अस्तर के साथ ज्वाइंट कर लेंगे और इसी तरह से दूसरा पार्ट भी हम आर्म होल को और ऊपर की साइड सिलाई लगाकर अस्तर को उल्टी साइड पर पलट देंगे और पलटने के बाद इसे दोनों साइड से अस्तर के साथ ज्वाइंट कर लेंगे। तो देखिए टॉप पार्ट को मैंने पलट दिया है, अस्तर के साथ ज्वाइंट भी कर लिया है। तो मैंने दोनों पार्ट रेडी कर लिए हैं। अभी हम इसमें टक्स लगाएंगे। तो टॉप पार्ट को हमें इस तरह से डबल फोल्ड कर लेना है और बंद वाली साइड से तीन इंच पर एक निशान लगा देना है और ऊपर की तरफ भी हमें तीन इंच पर ही निशान लगाना है। नीचे से भी तीन इंच पर निशान लगा लेंगे और इस तरह से लाइन ड्रॉ कर लेंगे और एक छोटा सा कट लगा देना है। और कट लगाने के बाद बिल्कुल ऐसी ही लाइन हम दूसरी साइड पर भी बना लेंगे। तीन इंच पर निशान लगाते हुए इस तरह से सीधी लाइन ड्रॉ कर लेनी है और जो हमने लाइन ड्रॉ की है उसके ऊपर हमें आधा इंच का गैप रखते हुए इस तरह से टक्स लगा लेने हैं। जैसे हम ब्लाउज़ में टक्स लगाते हैं बिल्कुल उसी तरह से दोनों साइड पर हमें टक्स लगा देने हैं। और इसी तरह से दूसरे पार्ट में भी हम तीन इंच पर निशान लगा लेंगे और लाइन बना लेंगे और दोनों साइड पर टक्स भी लगा लेंगे। तो देखिए मैंने टक्स लगा दिए हैं फ्रंट पार्ट में भी और बैक पार्ट में भी। अभी हम ऊपर की साइड पर इसमें इलास्टिक लगाने वाले हैं। तो इलास्टिक की लंबाई आपको उतनी लेनी है जितनी आपकी बेबी की चेस्ट का मेजरमेंट है, उससे चार इंच कम का आपको इलास्टिक लेना है। तो मेरी बेबी की चेस्ट का मेजरमेंट चौबीस इंच का है तो हमें बीस इंच का इलास्टिक लेना है। तो दस इंच हम आगे की तरफ लगाएंगे और दस इंच हम पीछे की तरफ लगाएंगे। तो मैंने दस इंच का इलास्टिक लिया है। अभी इलास्टिक को हमें जो हमारी ऊपर वाली साइड है वहाँ पर आधा इंच तक पट्टी हम फोल्ड करेंगे, वहाँ तक इस तरह से हमें इसमें सिलाई लगा देनी है। तो दोनों साइड पर आधा इंच छोड़ते हुए हम यहाँ पर टाँका लगा लेंगे दोनों साइड पर, यानी कि सिलाई लगा देंगे। तो देखिए इस तरह से हमारा इलास्टिक जॉइंट हो जाएगा। और इलास्टिक को जॉइंट करने के बाद आधा इंच तक पट्टी को हम इस तरह से फोल्ड कर लेंगे और इलास्टिक को इसके अंदर दबा देंगे। पहले दोनों साइड पर इलास्टिक में सिलाई लगा देंगे, उसके बाद हम पट्टी को इस तरह से फोल्ड कर लेंगे और सिलाई लगा देंगे। और इसी तरह से दूसरे पार्ट में भी हमें इलास्टिक को इसी तरह से अटैच करना है। आधा इंच छोड़ते हुए इलास्टिक में पहले सिलाई लगा लेंगे, उसके बाद पट्टी को इस तरह से फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा देंगे।
तो टॉप का पार्ट हमने पहले ही पलट दिया है, इसलिए हमें आधा इंच तक ही पट्टी को फोल्ड करना होगा। तो देखिए इस तरह से मैंने इलास्टिक को पास कर लिया है दोनों पार्ट में, फ्रंट पार्ट में भी और बैक पार्ट में भी। इसमें हम बाद में स्लीव अटैच करेंगे, अभी पहले हम बॉटम पार्ट को रेडी कर लेंगे। तो ये हमारा मेन फैब्रिक वाला है, इसमें आधा इंच का गैप रखते हुए हम बड़ा टाका करके इसमें सिलाई लगाएंगे, फ्रंट पार्ट में भी और बैक पार्ट में भी। इसमें हम गैदर्स बनाएंगे। तो देखिए मैंने बड़ा टाका करके सिलाई लगा दी है। अभी हमें हल्के हल्के एक धागे को खींचना है और इसकी गैदर्स बना लेनी है। तो जितना हमारा अस्तर वाला बॉटम वाला जो पार्ट है उस हिसाब से हम गैदर्स को सेट कर लेंगे और अस्तर वाले पार्ट के ऊपर इस मेन फैब्रिक वाले पार्ट को रखना है और इसके ऊपर हमें सिलाई लगा देनी है गैदर्स को सेट करने के बाद। और इसी तरह से दूसरे पार्ट में भी हमें गैदर्स बना लेनी है और इसे भी हमें अस्तर वाले पार्ट के साथ जॉइंट कर लेना है। तो देखिए मैंने अस्तर और मेन फैब्रिक दोनों को जॉइंट कर लिया है, फ्रंट पार्ट में भी और बैक पार्ट में भी। अभी हम इसे टॉप पार्ट के साथ अटैच करेंगे। तो बॉटम पार्ट को हमें उल्टा रखना है और इसके ऊपर हमें सिलाई लगा देनी है। और इसी तरह से दूसरे पार्ट में भी हम बॉटम पार्ट को उल्टा रखेंगे और इसके ऊपर हम सिलाई लगाएंगे। तो देखिए मैंने बॉटम पार्ट को अटैच कर लिया है दोनों ही पार्ट्स में, फ्रंट पार्ट में भी और बैक पार्ट में भी। अभी एक पार्ट को हमें सीधा रखना है और उसके ऊपर दूसरा पार्ट हम उल्टा रखेंगे। और जहाँ पर हमारी कमर की चौड़ाई है उससे तीन से चार इंच तक हमें चारों फैब्रिक को एक साथ मिलाते हुए इसमें सिलाई लगानी है, दोनों साइड से एक इंच का गैप रखते हुए। तो देखिए मैंने इसमें सिलाई लगा दी है दोनों ही साइड से तीन से चार इंच का गैप रखते हुए। अभी जहाँ तक हमने सिलाई लगाई है वहाँ पर हम एक छोटा सा कट लगा देंगे। तो कट लगाते वक्त ध्यान रहे हमारी सिलाई नहीं कटनी चाहिए। उसके बाद जो नीचे वाला हमारा मेन फैब्रिक है उन दोनों को हमें एक साथ मिला देना है, आगे वाला और पीछे वाला, और उसमें हमें सिलाई लगा देनी है। उसके बाद हम मेन फैब्रिक वाले पार्ट को अंदर डाल लेंगे और जो हमारा अस्तर वाला पार्ट है उसमें हमें दोनों पार्ट को मिलाना है, आगे और पीछे के, और इसमें सिलाई लगा देनी है। और इसी तरह से दूसरी साइड भी पहले हम छोटा सा कट लगा देंगे और कट लगाने के बाद जो हमारा मेन फैब्रिक है उसके ऊपर हम सिलाई लगाएंगे दोनों पार्ट को मिलाते हुए इस तरह से। इससे हमारी फिनिशिंग बहुत ही अच्छे से आती है। और मेन फैब्रिक को अंदर डाल देंगे और जो हमारा अस्तर वाला पार्ट है उसके ऊपर हम सिलाई लगा देंगे। तो ये नीचे वाले दोनों पार्ट हमारे अलग-अलग हो जाएंगे। उसके बाद जो अस्तर की बॉर्डर है उसे हम डबल फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा देंगे और जो हमारा मेन फैब्रिक वाला पार्ट है उसमें भी हमें डबल फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा देनी है। या फिर आप चाहे तो इसमें स्टिच भी करवा सकते हैं। स्टिच करवाएंगे तो इसका फॉल बहुत ही अच्छे से आता है। तो देखिए इस तरह से मैंने साइड से इसमें फिटिंग कर ली है, यानी कि सिलाई लगा दी है। और आप देख सकते हैं बॉटम वाले दोनों पार्ट अलग-अलग हो चुके हैं। दोनों साइड से मैंने इसमें सिलाई लगा दी है और आप देख सकते हैं अस्तर और मेन फैब्रिक दोनों ही अलग-अलग हो चुके हैं।
अभी नीचे जो इसका मेन फैब्रिक है उसमें मैं बाद में स्टिच करवा लूँगी। तो अस्तर में मैंने सिलाई लगा दी है। अभी हम इसमें स्लीव अटैच करेंगे। तो मैं इसमें डिज़ाइनर स्लीव बनाने वाली हूँ, आप चाहे तो सिंपल स्लीव भी बना सकते हैं। तो मैंने ये छः इंच का फैब्रिक लिया है, इसकी लंबाई और चौड़ाई मैंने छः इंच की रखी है। अभी पहले जो इसकी ऊपर की बॉर्डर है उसे हमें सिंपली डबल फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा देनी है और नीचे की जो बॉर्डर है उसे भी हम डबल फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा देंगे। उसके बाद हमें इसमें छोटी छोटी प्लेट्स लगा देनी है, आप चाहे तो गैदर्स भी बना सकते हैं। तो पूरे फैब्रिक को हमें इस तरह से छोटी छोटी प्लेट्स लगाते हुए इस तरह से बना लेना है। दोनों दोनों साइड से हमें इसमें प्लेट्स लगाकर इसे सेट कर लेना है। दोनों ही पट्टियों को, दूसरी पट्टी को भी पहले बॉर्डर फोल्ड कर लेंगे, उसके बाद इसमें हम प्लेट्स लगा देंगे। तो देखिए इस तरह से मैंने दोनों पट्टियों में प्लेट्स लगा दी है। अभी जहाँ पर हमारा आर्म होल है वहाँ पर हमें इसे अटैच करना है। तो हमें टॉप वाला जो पार्ट है उसे उल्टा रखना है और जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं उसी तरह से एक इंच का गैप रखते हुए हम पहले इसमें पिंस लगा लेंगे। तो इस तरह से ये हमारे डिज़ाइनर स्लीव बहुत ही ब्यूटीफुल नज़र आती है। तो पिंस लगाने के बाद हम इसमें सिलाई लगाएंगे और इसी तरह से दूसरी साइड वाला जो आर्म होल है उसके ऊपर हमें स्लीव को इस तरह से रखना है और इसके ऊपर पहले हम पिंस लगा लेंगे ताकि हमें सिलाई लगाने में आसानी हो। तो पहले हम इसे पिन से सिक्योर कर लेंगे, उसके बाद ही हम इसमें सिलाई लगाएंगे। देखिए इस तरह से हमें दोनों साइड पर पिंस लगाकर इसे सेट कर लेना है। इस तरह से ये स्लीव हमारी बहुत ही ब्यूटीफुल नज़र आती है। उसके बाद हम दोनों साइड पर सिलाई लगाएंगे तो ये स्लीव हमारी कुछ इस तरह से आएंगी। और इसी तरह से दूसरे साइड के आर्म होल के ऊपर भी हमें स्लीव को अटैच कर लेना है। पहले पिंस लगा लेंगे, दोनों साइड में पिंस लगाकर उसके बाद ही हम इसमें सिलाई लगाएंगे। तो ये स्लीव हमारी बहुत ही अच्छे से सेट हो जाएगी और इस तरह से हमारे शोल्डर के ऊपर आएंगी। तो देखिए मैंने दोनों स्लीव को अटैच कर लिया है, आप देख सकते हैं इसका लुक कितना ब्यूटीफुल आया है। और इसी के साथ ही हमारा off shoulder high low baby frock बनकर रेडी हो चुका है और यह है इसका final look. So friends, I hope आपको आज का ट्यूटोरियल पसंद आया होगा। अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कर देना। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में उस बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि आपको हमारी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। और आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मेरा ये वीडियो देखने के लिए thank you so much guys.